Hello everyone, welcome back my channel. तो आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे सिंपल सूट से side plated kurti बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से। तो वीडियो को पूरी देखिएगा। चलो शुरू करते हैं। तो देखिए, मैंने सिंपल सूट का फैब्रिक लिया है जिसमें ओनली नेक पर इस तरह की एक छोटी सी पट्टी दी हुई है, बाकी पूरा का पूरा प्लेन फैब्रिक है। तो आज इसी का यूज करके हम बनाएंगे एक प्यारी सी कुर्ती। तो कुर्ती बनाने के लिए हमने सबसे पहले इस फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड कर लेना है। बिल्कुल सेंटर से हम इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। अब हमने इसको एक बार और इस तरह से फोल्ड कर लेना है। तो देखिए, जो हमारी नेक वाली पट्टी है वो हमारी बिल्कुल एकदम सेंटर में आनी चाहिए। इस तरह से मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। साइड से हमारा फैब्रिक कुछ इस तरह से बाहर भी निकला है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, हमारी सेंटर वाली पट्टी एकदम सेंटर में होनी चाहिए। तो अब हम कुर्ती के लिए मार्किंग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने ऊपर की साइड इस तरह से साढ़े छः इंच पर शोल्डर का निशान लगा लेना है। अब उसके बाद में हमने आर्म होल की लेंथ रखनी है सात इंच इस तरह। इसको हमने इस तरह से एक एल शेप दे देनी है यहाँ से। अब हम अपनी बस्ट का निशान लगाएंगे। तो जो भी आपका बस्ट का साइज है उसका एक चौथाई हमने लेना है। मैं यहाँ पर नौ इंच ले रही हूँ और दो इंच एक्स्ट्रा हमने मार्जिन के लिए रखना है। अब हमने शोल्डर से पंद्रह इंच पर इस तरह से एक मार्क कर लेना है। देखिए, हम ऊपर से पंद्रह इंच पर यहाँ पे एक मार्क कर लेंगे। इस मार्क को हम सीधा मिला लेंगे। यहाँ से हमने अपने वेस्ट का निशान लगाना है। तो मैं यहाँ पर आठ इंच पर निशान लगा रही हूँ और दो इंच एक्स्ट्रा हम यहाँ पर मार्जिन के लिए लेंगे। इन दोनों मार्क को हम आपस में इस तरह से मिला लेंगे। ये देखिए, अब ये जो लाइन मैंने आगे की साइड में बढ़ाई है, इसको हमने जितना भी हमारा फैब्रिक बचता है इसको लास्ट तक हमने इसी तरीके से बढ़ा लेना है इस तरह। देखिए, हम इसको इस तरह से आगे की साइड बढ़ा लेंगे। अब हमने आर्म होल पर गहराई देनी है तो हम फ्रंट पार्ट के लिए एक इंच पर इस तरह से गोलाई देंगे और बैक पार्ट के लिए इस तरह से डेढ़ इंच पर गोलाई देंगे। ऊपर की साइड से अब हमने हाफ इंच शोल्डर को भी डाउन कर लेना है। ये देखिए, अभी जो हमारी लाइन है इसको हमने नीचे की साइड तक एकदम सीधा मिला लेना है यहाँ तक। ये देखिए, यहाँ तक हमारी मार्किंग हो चुकी है। अब हम अपनी कुर्ती की पहले लेंथ देखते हैं। हमने जितनी भी रेडी लेंथ रखनी है उस पर हम यहाँ पर निशान लगा लेंगे। तो मैं 43 इंच पर इस तरह से निशान लगा रही हूँ। अब हम इसको यहाँ से लाइन अप कर लेंगे। इसको लाइन अप करने के बाद में सबसे पहले हमने नीचे की साइड से इसकी कटिंग कर लेनी है। देखिए, हमने लेंथ पर से इसको कट कर लिया है। अब हम फ्रंट नेक का निशान लगाते हैं। तो फ्रंट नेक की जो चौड़ाई है वो मैं ले रही हूँ पौने तीन इंच इस तरह।
फ्रंट नेक की गहराई मैंने साढ़े छः इंच रखी है, आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो जितना डीप आपको पसंद हो। तो इस तरह से मैं यहाँ पर एक वी शेप में नेक को ड्रॉ कर रही हूँ, ये देखिए। अब हम कर लेते हैं इस पार्ट की कटिंग। हमारी side plated kurti का जो मेन पॉइंट होता है वो अभी बाकी है, मैं आपको उसको कट करने के बाद में बताती हूँ। तो देखिए मैंने इस तरह से यहाँ तक इस फैब्रिक को कट कर लेना है। ये फैब्रिक यहाँ तक इस तरह से कट हो चुका है। अब हम अपने कुर्ती के मेन पॉइंट पर आ जाते हैं। तो गाइज़ ये देखिए हमने क्या करना है, जो हमारी लाइन हमने आगे बढ़ाई है इसको हमने सेंटर से चार इंच पर इस तरह से मार्क करना है और इस लाइन को यहाँ तक इस तरह से मिला लेना है। ये देखिए अब हम यहाँ तक भी इसकी कटिंग कर लेंगे। हमारी side plated kurti का ये मेन पॉइंट होता है, हमने इसको इस तरह से कट कर लेना है। सेंटर से चार इंच छोड़ने के बाद में हमारा बाकी बचा फैब्रिक हम इस तरह से कट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमारी कुर्ती की कटिंग हो चुकी है। यहाँ पर हम इस तरह से इसमें साइड प्लेटेड डालेंगे और इस कुर्ती को रेडी करेंगे। तो सबसे पहले हमने इसमें से बैक पार्ट को अलग कर लेना है। तो यहाँ से हम इसको कट करके अलग कर लेते हैं। अब हम अपने फ्रंट पार्ट को अच्छे से सेट कर लेंगे और इसकी हम नेक की कटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इस नेक की कटिंग कर लेनी है। अब हम इसके आर्म होल की भी कटिंग कर लेंगे। इसको हम रख देते हैं और अब हम अपने बैक पार्ट के लिए भी नेक की कटिंग करेंगे। तो बैक पार्ट में भी हमने पौने तीन इंच पर इसी तरह से नेक की चौड़ाई रखनी है। इसकी गहराई मैं रख रही हूँ सात इंच। इसकी गहराई भी आप अपने हिसाब से रख सकते हो, जितना भी आपको डीप पहनना पसंद हो आप इसकी गहराई रख सकते हो। मैं इसका बैक नेक भी एक वी शेप में ही ड्रॉ कर रही हूँ इस तरह से। तो अब हम इस नेक की भी कटिंग कर लेते हैं। तो इस तरह से मेरे दोनों नेक कट कर रेडी है और दोनों पार्ट एकदम रेडी है। अब हम चलते हैं अपनी मशीन के ऊपर। तो गाइज हम आ चुके हैं मशीन के ऊपर। अब हम अपनी stitching शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमने नेक को बनाने के लिए इस तरह से तिरछी पट्टी कट कर लेनी है, अरेब की पट्टी जिसको हम बोलते हैं। इसको हमने इस तरह से डबल करना है और पूरे नेक पर रखते हुए इसको स्टिच कर लेना है। इसको हमने यहाँ से रखते हुए स्टिच करना है। तो देखिए अच्छे से सेट करते हुए हमने इसको स्टिच कर लेना है। यहाँ से हम इसको कुछ इस तरह से फोल्ड करेंगे, ये देखिए, और इसको स्टिच कर लेंगे। इस तरह से हमने इस पूरी पट्टी को इसके ऊपर स्टिच कर लेना है। अब हमने दोनों साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करना है और पूरे नेक पर इस तरह छोटे छोटे से कट लगा लेने हैं, ये देखिए। यहाँ से हम इसको इस तरह अंदर की साइड में फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर दबाव की सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। इसको हमने अच्छे से सेट करते हुए इस सिलाई को लगाना है।
तो देखिए हमारा फ्रंट नेक एकदम अच्छे से रेडी है। अब बिल्कुल इसी तरीके से हमने अपने बैक पार्ट की नेक को भी रेडी कर लेना है पट्टी से। तो देखिए हम इस नेक को भी इसी तरह से रेडी कर लेंगे। तो देखिए गाइस, मैंने अपना बैक पार्ट का नेक भी एकदम अच्छे से रेडी कर लिया है, बिल्कुल इसी तरह से। ये हमारा फ्रंट नेक है। अब हमने क्या करना, अपने फ्रंट पार्ट को लेना है और हम यहाँ पर अपनी प्लेटें डालकर इसको रेडी करेंगे। तो हमने यहाँ से इसमें प्लेट डालनी है। तो हमने सबसे पहले साइड में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है मार्जिन के लिए, हम वहाँ तक इस तरह से निशान लगा लेंगे। दो दो इंच मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है। तो देखिए सिर्फ इतने ही पार्ट में हमने इन प्लेट्स को डालकर रेडी करना है। तो इस तरह से हम यहाँ तक इसको छोड़ते हुए बीच वाले पार्ट में प्लेट डालेंगे। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से हमने चार से पांच प्लेट इसमें छोटी-छोटी डाल लेनी है। उसके बाद हमने इस वाले पार्ट को नीचे की साइड इस तरह फोल्ड करना है और यहाँ पर इसको सिलाई लगा कर रेडी करना है। बिल्कुल इसी तरीके से दूसरे साइड भी हमने यहाँ पर इस तरह से प्लेट डालनी है। ये देखिए मैं आपको अच्छे से दिखाती हूँ। I hope आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा। देखिए यहाँ पर हम इस तरह से प्लेट डालेंगे और इसको इस तरह से उल्टा करते हुए सिलाई लगाकर रेडी करेंगे। तो मैं आपको एक साइड की प्लेट डालकर इस तरह दिखा देती हूँ। ये देखिए छोटी-छोटी हमने चार से पाँच इसमें प्लेट डालनी है। देखिए प्लेट डालने के बाद में यहाँ तक हमने इसको रेडी कर लिया है। इसको हम इस तरह से उल्टा करके इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ से यहाँ तक हमने लगभग half half inch extra fabric लेते हुए इसमें सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए इसको अच्छे से सेट करते हुए हमने यहाँ पर सिलाई लगानी है। तो इस तरह से मैंने साइड की प्लेट डालकर रेडी कर ली है। बिल्कुल इसी तरीके से अब हमने दूसरी साइड में भी प्लेट डालकर इसको रेडी करना है। यहाँ पर ये देखिए इसको भी हम रेडी कर लेंगे और बिल्कुल इसी तरीके से हमने बैक पार्ट में भी दोनों साइड में प्लेट डालकर रेडी करना है। तो देखिए गाइस मैंने इस तरह से इसको रेडी कर लिया है दोनों साइड में और यहाँ पर मैंने इनके ऊपर दबाव की सिलाई भी लगा दी है। ये देखिए मेरे दोनों पार्ट एकदम अच्छे से रेडी हैं। अब हमने इन दोनों पार्ट्स को एक दूसरे के ऊपर इस तरह उल्टा करके रखना है और दोनों साइड से अपने शोल्डर को जॉइंट कर लेना है। तो देखिए इस तरह से मैंने दोनों साइड के शोल्डर को भी जॉइंट कर लिया है। कितनी अच्छी हमारी इसकी फिनिशिंग आई है, आप देख सकते हो। अब आप चाहे तो इसके ऊपर कोई अच्छी सी लेस भी लगा सकते हो डिज़ाइन को कवर करने के लिए, बट मैं इसके ऊपर लेस नहीं लगाऊंगी। मैं इसके साथ में एक बेल्ट बनाऊंगी। बेल्ट कैसे बनानी है मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो पहले हमने इसके आर्म होल को इस तरह से रेडी कर लेना है।
तो देखिए आर्म होल को भी हम बिल्कुल सिंपल तरीके से जैसे हमने नेक को बनाया बिल्कुल इसी तरीके से हम पट्टी लगाकर इसको रेडी करेंगे। अंदर की साइड फोल्ड करते हुए इसके ऊपर दबाव की सिलाई लगा लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से हमने दोनों साइड के आर्म होल को पट्टी लगाकर रेडी कर लिया है। ये देखिए अब यहाँ तक हमारी कुर्ती एकदम अच्छे से रेडी है। अब उसके बाद में हमने इसको इस तरह से उल्टा करना है। उल्टा करने के बाद में हमने यहाँ तक अपनी फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है अपने साइज के अकॉर्डिंग। ये देखिए मैंने इसमें सिलाई भी लगा ली है, अच्छे से इसको सेट कर लिया है। अब हमारे बचते हैं नीचे की साइड से चाक को फोल्ड करना। तो बिल्कुल इसी जैसे हम सिंपल कुर्ती के चाक को फोल्ड करते बिल्कुल इसी तरह से हमने इसके चाक भी फोल्ड करने हैं। देखिए इस तरह से साइड से डबल फोल्ड करते हुए हमने इस फैब्रिक को फोल्ड करना और यहाँ पर सिलाई लगाकर इसको रेडी करना है। उसके नीचे की साइड से भी हमने बिल्कुल इसी तरह से डबल फोल्ड करना है, उसको स्टिच कर लेना है। बहुत ही सिंपल तरीके मैं आपको बता रही हूँ गाइस। तो देखिए मैंने इस तरह से इसके चाक को फोल्ड कर लिया है। दोनों साइड से हमने अच्छे से इसके चाक को फोल्ड कर लिया है बिल्कुल सिंपल कुर्ती की तरह। नीचे की साइड से भी मैंने इसको डबल फोल्ड कर लिया, ये देखिए। अब हम इसके लिए बेल्ट को रेडी करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक बेल्ट लगानी है, इस कुर्ती को बेल्ट वाला लुक देंगे तो उसके लिए हम बेल्ट बनाने शुरू करते हैं। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। तो देखिए गाइज मैंने इसके बॉटम वाले फैब्रिक का इस तरह से एक पीस कट कर लिया है। इसकी जो चौड़ाई है मैंने रखी है लगभग पाँच इंच, ये देखिए। इसकी जो लंबाई है वो मैंने रखी है थर्टी सेवन इंच। जो भी आपका कमर का साइज है उससे आपको चार से पाँच इंच इसमें एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है। तो मैंने बत्तीस इंच में लगभग पाँच इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक रखा है। तो मैंने अब क्या करना है, इसको दो साइड से स्टिच कर लेना है। यहाँ से यहाँ तक हम सीधी इसमें सिलाई लगा लेंगे और इसको स्टिच कर लेंगे। तो चलिए स्टिच कर लेते हैं इस पट्टी को। देखिए गाइज हमने इसको एक साइड से बंद करना है इस तरह से। इस पूरी फैब्रिक की पट्टी पर हमने सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरह से हमने इसको सिलाई लगाने के बाद में अब किसी भी नुकीली चीज़ की हेल्प से इसको पलट लेना है। बहुत ही आसानी से पलट जाएगी, ये देखिए। अब इसको पलट कर हम सीधा कर लेंगे और उसको अच्छे से हाथ से हम सेट कर लेंगे। ये देखिए आप इसके ऊपर प्रेस भी कर सकते हो, प्रेस से इसको सेट कर सकते हो। तो मैंने इसको इस तरह पहले हाथ से सेट कर लिया। मैंने इसके लिए दो मेटल की चूड़ी ली है, आप किसी भी तरह की दो मेटल की चूड़ी ले सकते हो। तो देखिए मैंने इस तरह के दो चूड़ी लिया है, इसको मैंने इस तरह से एक साइड से फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से इसके दूसरी साइड भी हमने मेटल की चूड़ी को इस तरह से फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। ये देखिए हमने इसमें मेटल की चूड़ी इसलिए यूज की है क्योंकि हमारी मेटल वाली चूड़ी इस तरह से आसानी से मुड़ जाती है। इसको हम इसके अंदर डालेंगे इस तरह और फिर बाद में इसको अच्छे से गोल कर लेंगे फिर से। तो इस बेल्ट को अपनी फिटिंग की बनाने के लिए मैंने एक इलास्टिक ली है, लगभग पाँच से छः इंच की मैंने इलास्टिक ली है। तो अब हमने क्या करना है, इस बेल्ट को इस तरह से फोल्ड करना है। जो भी इसका सेंटर पॉइंट है वहाँ पर हम मार्क कर लेंगे। तो देखिए इसको इस तरह से फोल्ड करना है और यहाँ पर हमने इस पर मार्क कर लेना है हाथ से। अब जो भी मार्क किया हमने इसके ऊपर हमने इस इलास्टिक को रखना और इस तरह से इसको टाइट करते हुए स्टिच कर लेना है। तो देखिए गाइज मैंने यहाँ पर इसको टाइट करते हुए स्टिच कर लिया है। जो भी हमारा इसमें एक्स्ट्रा फैब्रिक था वो इस इलास्टिक के साथ में कवर हो जाएगा और ये हमारी अच्छे से फिटिंग की बनेगी। अब हमने बिल्कुल इसी तरीके से चूड़ी को मोड़कर इसके अंदर डाल लेना है। तो देखिएगा जिस तरह से हमारी बेल्ट एकदम अच्छे से रेडी है। अब मैं आपको इसको कुर्ती के साथ में अटैच करके भी दिखाती हूँ। तो देखिए गाइस हमने कुर्ती के साथ इसको अटैच कर लिया है। इससे इसका लुक बहुत ही ज़्यादा प्यारा आया है और पहनने के बाद में तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत ये कुर्ती लग रही है। तो चलिए मैं आपको इसको वेयर करके इसका फाइनल लुक भी दिखा देती हूँ। तो देखिए गाइस इस तरह से ये रहा मेरी कुर्ती का फाइनल लुक। मैंने इसका बॉटम भी तैयार कर लिया है। बॉटम की वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी है, आप मेरे चैनल पर जाइए और मेरी बॉटम वाली वीडियो को भी देखिए। तो आप लोग देख सकते हो कितने प्यारा लुक इस कुर्ती का आया है वेयर करने के बाद में, और बेल्ट के साथ में तो ये और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से मैंने आपको इस बेल्ट को बनाना बताया है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। गाइज़ मैंने जब इस कुर्ती को वेयर किया तो मुझे थोड़ी सी शॉर्ट लग रही थी, तो मैंने इसके नीचे एक और बॉटम के फैब्रिक की पट्टी को अटैच कर दिया है। सॉरी मैंने उसको वीडियो में ऐड नहीं किया, बट मैंने इसको इस तरह से अटैच करने के बाद में इस कुर्ती को थोड़ा और लॉन्ग कर दिया है। I hope आपको मेरी वीडियो, मेरी कुर्ती, मेरा डिज़ाइन पसंद आया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं हम आपको अपनी नई वीडियो में इसी तरह की एक नए डिज़ाइन के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।